असलाम अलेकुम गजाला किचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जारी हूं बहुत ही मज़े का और बहुत ही जटपट बनने वाला गाजर का हल्वा तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं उससे पहले आपको मेरे रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर कमेंट ज प्रस्क्राइब कर लीजिएगा यह हमने धाई किलो गाजर ली है इसको छील के कदू कस कर लेना है यह हमने गाजर ली है इसके दौनों साइट के टुकड़े कट कर लेंगे अब यह मैंने कदू कस लिया है इसको हम कदू करेंगे सारी गाजर को हम कदू कस कर लेंगे यह द देखिए फ्रेंट्स मैने सारी गाजर को कदुकस कर लिया है तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं यह मैंने एक पतीला लिया है इसमें गाजर एट कर दूंगी देखिए फ्रेंड्स हमने सारी गाजर एट कर दी है अब हम इसमें मलाई और दूर डालेंगे धाई किलो गाजर में आदा किलो दूर डालेंगे अब मैं इसमें आदा कटोरी शकर एट कर रही हूँ आदे शकर हम बाद में आट करेंगे दिखिए मैंने शक्कर आइट कर दी है अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और गैस ओन कर देंगे अच्छे से मिक्स करिएगा मिक्स करने के बाद हमें धकन डखके इसको 25 मिन तक कुप करना है स्लो आज़ पे इसका सारा दूद अच्छे से गाजर में चला जाना चाहिए है गाजर एकदम ड्राइ होनी चाहिए आप चाहें तो प्रेशर कुकर में भी कुप कर सकते हैं ये देखिए 25 मिन तो गए है हमने गैस बंद कर दिया है सारा दूद अब्जोर्ब हो गया है अब मैंने एक कड़ाई में इसको निकाल लिया है अब हमें इसको फिर से पकाना है अब हम इसमें एक कटोरी घी एड़ करेंगे ये मैंने एक कटोरी घी एड़ कर दिया है घी को मिक्स कर लेंगे ये दीखिए अच्छे से मिक्स करना है अब मैं इसमें आधा कटोरी और शकर एड़ कर रही हूं थोड़े से ड्राइब फ्रूट बारिक कट करके आड़ कर देंगे यह बादाम और पिष्टे लिए हैं मैंने और थोड़े से गार्निश के लिए रख देंगे देखिए अच्छे से मेक्स कर लिया है अब कलर टेंज होने तक हमें इसको अच्छे से पकाना है हलवा गी चोड़ना चाहिए खुब अच्छे से पका लेंगे देखिए पक गया है दस मिंट हो गए है देखे गी छोड़ा है हमारा अल्वा सर्दियों में गाजर खुब आती है तो क्यों ना आप गाजर का फाइदा उठाएं घर में ही गाजर का हल्वा बनाएं इस तरह से और सर्दियों का मज़ा लें यह देखे फ्रेंड्स साइट में आपको गी नजर आ रहा होगा का मतलब हमारा हल्वा बनके एकड़म रड़ी है चलिए अब हम सर्व करते हैं देखे अब जो हमने ड्राइब फूट पचा के रखेते वो एड़ कर रही हूं बादाम और पिष्टे यह देखे फ्रेंड्स हमारा हल्वा तयार है आप जरूर ट्राइ करेगा और में जैसे भी पतन आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब में क्या हो तो सब्सक्राइब पर लीजिएगा चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए अल्ला आफिर